नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Sandeep master online classes YouTube channel पर। आज हम Aarogya Setu App के बारे में पढ़ेंगे, तो आइए स्टार्ट करते हैं। Aarogya Setu App क्या है, इसके लाभ क्या हैं और इसे कैसे डाउनलोड करें और इसके बारे में जो अन्य रुचिकर तथ्य हैं उसके बारे में आइए बात करते हैं। जो Aarogya Setu App है एक ब्लूटूथ आधारित कोविड नाइन्टीन ट्रैकर है जिसे भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। जो आपका Aarogya Setu App है वो एक ब्लूटूथ आधारित कोविड नाइन्टीन यानी कि जो कोरोना वायरस है उसको डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोविड नाइन्टीन नाम दिया गया है, उसका ट्रैकर है जिसे भारत सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। यह उपयोगकर्ता के स्थान के आधार पर जोखिम का निर्धारण करने की कोशिश करता है और उन्हें छः फीट निकटता के भीतर सकारात्मक कोविड नाइन्टीन के मामले के बारे में सूचित कर, करता है। जो आपका Aarogya Setu App है यानी कि जो जोखिम है उसका निर्धारण करता है और जो छः फीट की निकटता है उसके भीतर जो कोविड नाइन्टीन के मामले हैं उसको सूचित करता है। अब तक 10 मिलियन से अधिक लोग इस ऐप को डाउनलोड कर चुके हैं। Aarogya Setu App क्या है? Aarogya Setu App को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र द्वारा विकसित किया गया है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय मेटी भारत सरकार का ही एक हिस्सा है। यह भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया एक ब्लूटूथ आधारित कोविड नाइन्टीन ट्रैकर है। Aarogya Setu App एक संस्कृत भाषा का शब्द है। जो Aarogya Setu App है ये किस भाषा का शब्द है? तो ये संस्कृत भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है ए ब्राइज ऑफ हेल्थ, यानी कि Aarogya Setu App का उद्देश्य भारत सरकार द्वारा विशेष रूप से स्वास्थ्य विभाग की पहल को बढ़ाना है, जो लगातार एप्लीकेशन के उपयोगकर्ताओं को कोविड नाइन्टीन के जोखिमों, सर्वोत्तम अभ्यास और प्रासंगिक सलाह से संबंधित सूचनाओं तक पहुंचाने और उन्हें सूचित करने से संबंधित है। Aarogya Setu App यानी कि क्या है, संस्कृत भाषा का शब्द है, ए ब्राइज ऑफ हेल्थ यानी कि इसका अर्थ है, और भारत सरकार के द्वारा इसको चलाया गया है। और कोविड नाइन्टीन के जोखिम है उससे यानी कि उसके संबंधित सूचनाओं तक पहुंचने और उन्हें सूचित करने से संबंधित है। जो Aarogya Setu App है उसके लाभ क्या क्या हैं? Aarogya Setu App दोनों प्लेटफॉर्मों एंड्रॉयड और आईओएस पर उपलब्ध है। एप्लीकेशन 11 भाषाओं में उपलब्ध है। जो कोविड नाइन्टीन से संबंधित Aarogya Setu App है वो एप्लीकेशन 11 भाषाओं में उपलब्ध है। अंग्रेजी, हिंदी, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, तमिल, पंजाबी, बंगाली, उड़िया, गुजराती और मराठी।
ऐप के जल्द ही और अधिक भारतीय भाषाओं में उपलब्ध होने की उम्मीद है। Aarogya Setu App का उपयोग करने के लाभ नीचे दिए गए हैं। पहला जो लाभ है, Aarogya Setu App ब्लूटूथ आधारित तकनीक पे काम करता है और उपयोगकर्ता के स्थान के आधार पे कोविड नाइन्टीन के जोखिम या रिस्क का निर्धारण करने की कोशिश करता है। जोखिम कारक रिस्क फैक्टर उस स्थान के लिए उपलब्ध आंकड़ों पर भी आधारित होता है। कोरोना वायरस का नाम कोरोना ही क्यों रखा गया? यह उपयोगकर्ताओं को सूचित करता है कि कहीं उस, उसने छः फीट की निकटता में कोविड नाइन्टीन के पॉजिटिव केस के रास्ते को पार किया है या नहीं। एप्लीकेशन उपयोगकर्ता को कोविड नाइन्टीन के लिए कई उपायों के बारे में भी बताता है, जैसे कि self assessment test, social distancing, do's and do nots इत्यादि। Aarogya Setu App उपयोगकर्ता को एहतियाती उपायों के बारे में और वैश्विक महामारी के समय में सोशल डिस्टेंसिंग को कैसे बनाए रखना है, इसके बारे में बताता है। पीएमओ के एक अभियान के अनुसार ऐप एक स्थान से दूसरे स्थान तक यात्रा को सुविधाजनक बनाने वाला ई पास भी हो सकता है। यदि कोई उपयोगकर्ता ऊंच जोखिम या हाई रिस्क में है तो ऐप उसे पास के प्रशिक्षण केंद्र में प्रशिक्षण के लिए जाने और तुरंत टोल फ्री नंबर एक हज़ार पचहत्तर पर, यानी कि वन ज़ीरो सेवन फाइव पर कॉल करने की सलाह देगा। आठवां जो लाभ है इसका, ऐप एक चैटाबोट चैटबॉट से भी लैस है जो कोरोना वायरस बीमारी या कोविड नाइन्टीन पर सभी बुनियादी सवालों के जवाब देता है। उपयोगकर्ता भारत में प्रत्येक राज्य के लिए हेल्पलाइन नंबर भी इसके ज़रिए ले सकते हैं। आपको कोविड नाइन्टीन के लक्षण हैं या नहीं, आप Aarogya Setu App से कैसे पता लगाएंगे? सबसे पहले ऐप को खोलें, अपनी स्क्रीन के नीचे सेल्फ असेसमेंट बटन को देखें और बटन क्लिक करने के बाद आपसे अप, आपके लिंग और उम्र के बारे में पूछताछ की जाएगी। यानी कि अगर आप कोविड नाइन्टीन के लक्षण आप में है या नहीं अगर जानना चाहते हो तो Aarogya Setu App को पहले तो ओपन करिए और फिर उसकी स्क्रीन के नीचे का बटन मिलेगा आपको सेल्फ असेसमेंट, उसको खोलें और बटन क्लिक करने के बाद आपको आपके लिंग और उम्र के बारे में जानकारी देनी है। और अब आपसे इस बारे में पूछताछ की जाएगी, क्या आप किसी भी तरह के लक्षणों का सामना कर रहे हैं, जैसे खांसी, बुखार या सांस लेने में कठिनाई। आपसे आगे पूछा जाएगा कि क्या आपको मधुमेह, ऊंच रक्तचाप, फेफड़ों की बीमारी या हृदय रोग इत्यादि के बारे में पता है। अब प्रशिक्षण आपको पिछले चौदह दिनों में आपके यात्रा इतिहास के बारे में पूछताछ करेगा। आगे आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप एक कोविड नाइन्टीन हिट मरीज के साथ रह चुके हैं, या यदि आप एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं और बिना सुरक्षात्मक गियर के सकारात्मक कोविड नाइन्टीन मामले की जांच की है। इन सवालों के जवाब ईमानदारी से दें और सवालों के जवाब देने के बाद ऐप आपको संक्रमण के जोखिम जोखिम या रिस्क के बारे में बताएगा।
Aarogya Setu app का उपयोग कैसे करें? तो Google Play Store Android user के लिए या ऐप स्टोर आईओएस यूज़र के लिए यहाँ से Aarogya Setu App डाउनलोड करें। एक भाषा का चयन करें, हिंदी, इंग्लिश जो भी आपकी मर्ज़ी है। अपने फ़ोन की सेटिंग में ब्लूटूथ और लोकेशन को स्विच ऑन करें। अपने फ़ोन की सेटिंग से लोकेशन शेयरिंग को ऑलवेज सेट करें और अब आपको रजिस्टर करने के लिए कहा जाएगा। रजिस्टर पर क्लिक करें, I agree button पर क्लिक करें। अब आपसे आपका मोबाइल नंबर को मांगा जाएगा। प्राप्त मोबाइल नंबर और ओटीपी दर्ज करें। अब आप ऐप को एक्सेस या इस्तेमाल कर सकते हैं। आत्म मूल्यांकन परीक्षण करें, दिशा निर्देश पढ़ें, जोखिम कारक और अधिक निर्धारित जानकारी प्राप्त करें। भारत वैश्विक महामारी से निपटने के लिए सभी आवश्यक कदम उठा रही है। स्थानीय स्तर पर कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने में सबसे महत्वपूर्ण कारक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी की गई सलाह के अनुसार सावधानी बरतने और निकटतम परीक्षण केंद्र जाएँ जब आप कोविड नाइन्टीन संबंधी लक्षण विकसित करते हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना संकट से मुकाबला करने और अत्यधिक संक्रामक वायरस के प्रसार को रोकने के लिए 21 दिनों के देशव्यापी लॉकडाउन की घोषणा की थी। आज देश को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देशव्यापी लॉकडाउन को 19 दिनों के लिए और बढ़ा दिया है और अब लॉकडाउन यानी कि तीन मई तक कर दिया गया है। घर में रहें और सुरक्षित रहें। धन्यवाद।